मैं आज दूसरे टीचर्स की तरह आपको सिंद भाषा के बारे में बता रहा हूं जे बच्चे खुद पताएंगे करके आपको सबसे पहले जो मेरे थौर्ट से हैं भी भाषा कहां से शुरू ही है जो मैंने अपने सब्चिर में पढ़ा हुआ है कि नसान पहले जंगलों में रहते थे और हम जानवरों के बीजे में होते थे जो हमारे से पूरी जो सबसे पहले हम अनसान पैदा हुआ कहां उसने अप स्ट्रगल करी जैसे अब भी आप देखो एक पक्षी है वो अपनी नसल के पक्षियों के बीच में गुमता है कि कदे चिड़ी और कोवा कठे कोई भी एनिमल्स हैं वो अपने अपने ही उसमें रहते हैं शेर शेरों के बीच में रहते हैं हिरनों के बीच में रहते हैं ऐसे जब जंगलों में अनसान गुम रहे थे तो उन्होंने देखा यह हमारी तरह हैं मैं इसकी तरह हूँ तो वहां से जैसे चीची करती है ऐसे ही अंसान अपनी language कुछ बोलते थे तो फिर वो एक दूसरे से बोलने लगे वहाँ से हर बाशा का वहाँ से ही जो बाचा शुरू है कितनी भी language अभी चलती हो लेकन जो शुरूआ बाचा की जंगलों से हुई है तो ऐसे मैं आपको बताना चाहता हूँ के सिंद वाशा हैं जो ये पाकसितान के सिंद परदेश में बोली जाती है अधने कारिया समाज की इनकी देन है तो जे बच्चे आपको बोल के बताएंगे तो थिको हेलो, नमस्कार आंजिया आंजिया वट इस वे नीम आंजिया आपका नाम क्या है तो आंजो नालो चाह आहे आप पीछे से जोर से बोलो तो आंजो नालो चाह आहे My name is कुड्ली मेरा नाम कनिशका है मुहिंजो नालो जनत आहे मुहिंजो नालो जन्नत आहे मुहिंजो नालो जन्नत आहे How are you? क्या हाल है आपका? तुवाओं की आहिया तुवाओं की आहिया तुवाओं की आहिया I'm fine मैं ठीक हूँ माठी कहिया माठी कहिया माठी कहिया धन्यवाद